नमस्कार, मेरे YouTube चैनल PUSHPA KI PAKSHALA में आपका स्वागत है। आज हम बना रहे डोरा केक। तो इसके लिए मैं पहले क्रीम तैयार कर लेती हूँ। मैंने तीन चम्मच के करीब ले लिया है कोकोनट पाउडर, जैसे हम नारियल का बुरादा भी बोलते हैं। उसमें एक दस रुपये वाला मिल्क पाउडर का पाउच डाल दिया है, जिससे टेस्ट बहुत अच्छा आएगा क्रीम में। और ढाई चम्मच के क्रीम में इसमें पिसी हुई चीनी डाल रही हूँ। और आप थोड़ा सा अगर कलर देना चाहते हैं तो मैं इसमें येलो कलर डाल रही हूँ, नहीं तो वाइट क्रीम भी रख सकते हैं। और इसको मैं पहले सूखा मिक्स कर लूँगी और फिर इसके अंदर मैं थोड़ा थोड़ा दूध डाल के मिक्स करूँगी। आपको ज़्यादा दूध नहीं डालना है, ये थोड़ी गाढ़ी क्रीम रखनी है, तो आप थोड़ा थोड़ा दूध डाल के क्रीम को अच्छे से मिक्स कर लें। ये डोरा केक में बहुत टेस्ट आता है इस क्रीम का। अगर आपके पास क्रीम के लिए सामान नहीं है, आप क्रीम नहीं बना रहे, तो डोरा केक में आप जैसे आपके पास कोई भी सॉस हो तो सॉस भी डाल सकते हैं, लेकिन सॉस इतना गाढ़ा नहीं होता है। तो आप जैम है तो जैम डाल सकते हैं, नहीं तो क्रीम डाले बहुत अच्छी लगती है। अब इसको हम फ्रीज़ में रख देंगे थोड़ी देर के लिए और बाकी तैयारी करते। मैंने एक बाउल लिया है और उसके अंदर मैं एक कटोरी मैदा ले लूँगी, बड़ी कटोरी भर के लिया है। आप अपने अकॉर्डिंग ले सकते हैं कितना बनाना आपको डोरा केक। उसमें मैंने एक बड़ा चम्मच थोड़ा था, उससे ढाई चम्मच मैंने पीसी चीनी ले ली। आप मीठा अपने अनुसार रख सकते हैं। और एक दस रुपये वाला पाउच इसमें भी मिक्स कर दूँगी मिल्क पाउडर का। अगर आप चीनी नहीं डालना चाहते तो आप इसमें शहद भी डाल सकते हैं। दो चुटकी मैं इसके अंदर नमक डालूँगी और पहले इसको सूखा मिक्स कर लूँगी सारे अच्छे से मिक्स करने के बाद। अब हम इसमें थोड़ा थोड़ा दूध डाल के बैटर तैयार कर लेंगे। दूध मैंने नॉर्मल लिया, हल्का सा गुनगुना है। आप ना ज़्यादा ठंडा लेना है ना ही ज़्यादा गर्म लेना है। गर्म होगा तो गुठलियाँ पड़ जाएगी, इसलिए आप नॉर्मल ले, हल्का गुनगुना और थोड़ा थोड़ा डाल के अच्छा सा बैटर तैयार कर ले। और इस इसको अच्छे से मिक्स करना है ताकि एक भी गुठलियाँ ना रहे, इस टाइप का जैसे मैं दिखा रही हूँ। और इसमें आप ऑयल डाल दें। मैंने तीन चार चम्मच के करीब ऑयल डाला है। ये मूंगफली का तेल है जो हम तड़का लगाते हैं। आप कोई भी तड़का लगाने वाला तेल डाल सकते हैं, सरसों के अलावा। सरसों का तेल नहीं डालना है इसके अंदर। और अच्छे से करेंगे हम मिक्स कर लिया। इसके अंदर मैं फ्लेवर डालने के लिए थोड़ा सा पाइनएप्पल एसेंस डाल रही हूँ। अगर आपके पास कोई कोई भी वेनिला एसेंस जो भी है डाल सकते हैं, नहीं है तो स्किप भी कर सकते हैं। इसमें मैंने थोड़ा सा दूध और डाल के इस टाइप का बैटर बना लिया, ना ज़्यादा पतला ना ज़्यादा गाढ़ा। और इतना सा मैं मीठा सोडा डालूँगी इसके अंदर। इसके ऊपर हल्का सा दूध डाल के मिक्स कर देंगे ताकि अच्छे से हमारा बैटर वो फूल के तैयार हो जाएगा। इससे हमारे जो डोरा केक है वो स्पॉन्जी बनेंगे, एकदम फूले फूले।
ये बहुत कम टाइम में बन के तैयार हो जाता है। मैंने गैस पे तवा चढ़ा दिया और इसको हल्का गर्म होने तक इस पर अब बैटर डालेंगे। आपको हल्का गर्म करना है, गैस मीडियम रखना है और आकार देते हुए गोल इस टाइप से बैटर फैला दे। और जब ये हल्का से किनारे ब्राउन होने लगे तो आप डोरा केक को पलट दें। कई बार बच्चे जिद करते केक के लिए, हमारे पास इतना टाइम नहीं होता तो आप ये डोरा केक बना सकते सबको बहुत पसंद आता है। आप टिफ़िन में भी बना के दे सकते हैं। इस तरह से मैंने पलट दिया है। एक मिनट के करीब दूसरी साइड से सेकना है, ज़्यादा नहीं। और आपको मीडियम आंच पे ही सेकना है, क्योंकि अगर आप मीडियम नहीं रखेंगे तो ये जल जाएगा, अंदर से कच्चा रह जाएगा। इस तरह से हम दूसरा भी बना लेते, सारे इसी तरह बना के रेडी कर लेंगे। सारे डोरा केक बन के रेडी हो गए। अब जो क्रीम फ्रीज में रखी थी, वो हम निकाल के इसके ऊपर लगा देंगे। किस तरह से हमारी क्रीम गाढ़ी हो गई देख सकते हैं आप। अच्छे से फैला के आप क्रीम लगा, थोड़ी ज़्यादा लगाएँगे तो टेस्ट बहुत अच्छा आएगा। एक पे लगा के दूसरा इसके ऊपर रख दे। इस तरह से सब पे लगा के मैंने रेडी कर ली क्रीम। और मैं आपको एक कट करके भी दिखाऊँगी कितना स्पॉन्जी बना है। एकदम स्पॉन्जी बना है, जैसे ब्रेड जैसा लग रहा है। तो एक बार ज़रूर बना के ट्राई करें और मेरे वीडियो को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब।